current affairs के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा पहला प्रश्न है, किसे नेल्सन मंडेला नोबेल पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? किसे नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो अजय कुमार शर्मा जी को नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2021 में। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2021 में जीएसटी कितने लाख करोड़ पर एकत्र की गई? अक्टूबर 2021 में जीएसटी कितने लाख करोड़ पर एकत्र की गई है? तो यह 1.30 लाख करोड़ रुपए पर अक्टूबर 2021 में जीएसटी एकत्र की गई है। हमारा अगला प्रश्न है, युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? युद्ध और सशस्त्र संघर्ष में पर्यावरण के शोषण को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो यह 6 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया या मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला रूफटॉप ड्राइव इन थिएटर कहाँ लॉन्च किया गया? भारत का पहला रूफटॉप ड्राइव इन थिएटर कहाँ लॉन्च किया गया? तो यह मुंबई में लॉन्च किया गया, यह मुंबई में लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न है, पेरिस मास्टर्स टेनिस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? पेरिस मास्टर्स टेनिस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? तो नोवाक जोकोविक ने जीता है। नोवाक जोकोविक ने पेरिस मास्टर्स टेनिस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में पाकल दुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया? किस राज्य में पाकल दुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया? तो यह जम्मू कश्मीर में किया गया। जम्मू कश्मीर में पाकल दुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया। जम्मू और कश्मीर में इसका उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है, किस देश की न्यायाधीश हिलेरी चार्ल्सवर्थ को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए चुना गया? किस देश की न्यायाधीश हिलेरी चार्ल्सवर्थ को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए चुना गया? तो यह ऑस्ट्रेलिया का चुना गया। ऑस्ट्रेलिया की न्यायाधीश हैं हिलेरी चार्ल्सवर्थ और इनको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए चुना गया, इंटरनेशनल जुडिशरी के लिए चुना गया है। अगला प्रश्न है, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? तो एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है।
अगला प्रश्न है, किस देश ने बड़े पैमाने पर इन्फ्लेटेबल मिसाइल डिटेक्शन सिस्टम का परीक्षण किया? किस देश ने बड़े पैमाने पर इन्फ्लेटेबल मिसाइल डिटेक्शन सिस्टम का परीक्षण किया? तो यह इजराइल ने किया है। इजराइल ने इन्फ्लेटेबल मिसाइल डिटेक्शन सिस्टम का भारी या बड़े पैमाने पर परीक्षण किया है। अगला प्रश्न है, भारत ने किस देश के साथ सात नए व्यापार प्रवेश और निकास द्वार खोलने की घोषणा की है? भारत ने किस देश के साथ सात नए व्यापार प्रवेश और निकास द्वार खोलने की घोषणा की है? तो भारत ने भूटान के साथ सात नए व्यापार प्रवेश और निकास द्वार खोलने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, सौ साल पहले काशी से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को किस देश से वापस लाया गया? सौ साल पहले काशी से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को किस देश से वापस लाया गया? तो यह कनाडा से वापस लाया गया है मां अन्नपूर्णा की मूर्ति। अगला प्रश्न है हमारा, तारक सिन्हा का निधन हुआ, वह एक प्रसिद्धि क्या थे? तारक सिन्हा का निधन हुआ और वह कौन थे या वह एक प्रभावशाली व्यक्ति थे और उनका नाम या और वो किस खेल से संबंधित थे? वो तो वह क्रिकेट कोच से संबंध थे तारक सिन्हा। अगला प्रश्न है, चीन देश में कितने नए रिमोट सेंसिंग उपग्रहों को लॉन्च किया? चीन ने देश में कितने नए रिमोट सेंसिंग उपग्रहों को लॉन्च किया? तो तीन उपग्रहों को लॉन्च किया है चाइना ने। चाइना ने तीन उपग्रहों को लॉन्च किया है। I hope दोस्तों यह सभी प्रश्न आपको पसंद आए होंगे एवं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे channel GK with Prince YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे हमारी वीडियो की सभी नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलते रहें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।